एक ऐसी वेबसाइट जहां पर मन्थ वन बिलियर कस्टुमर आते हैं लोगों से काम कराते हैं स्केम एडवाइजर के एकॉर्डिंग हेंडर्ट बाइडर्ट स्केम स्कोर है कि ये ट्रस्ट वर्दी वेबसाइट है सिमिलर वेब के एकॉर्डिंग 25 साल हो गए हैं इस वेबसाइट को ये काम कर रही है लोग इस वेबसाइट के उपर आके काम करते हैं पैसे कमाते हैं अब ये कौन सी वेबसाइट है आप किस तरह से यहां पर वर्क करोगे तो रिसेंटली शायद अन्मे साब की एक वीडियो थी जिसके अंदर वो बता रहे थे कि वो पर डे $1,000 to $2,000 अन करते हैं और वो ड्रॉप शिपिंग का सारा काम था तो मैं आपको इस वीडियो के अंदर ड्रॉप शिपिंग से रिलेटेट कुछ भी नहीं बता रही बहुत ही असान तरीका बताने लगी हूँ आपको आप इस वीडियो को देखके सारा प्रॉसेस सीख लोगे आपको बताने लगी हूँ वेबसाइट पर एकाउंट कैसे बनाओगे काम क्या करना है आपने वेबसाइट के उपर विड्रा कैसे लेना है मैंने इस वेबसाइट के उपर काम करना स्टार्ट कर दिया है इसलिए मैं आपसे भी कहती हूँ कि जल्दी से इस website पर login करो, काम स्टार्ट करो क्योंकि ये बिल्कुल एक real और authentic website है और जिसका बड़े-बड़े लोग कह रहे हैं real है तो क्या आप उन पर trust नहीं करोगे कि ये website real है और आर रेड़े लोग इतना ज़्यादा इससे कमा रहे हैं हर एक step में clear करती हूँ आपसे जल्दी से वीडियो की तरफ चलते हैं और सीखते हैं ये सारा process वीडियो को proper start करते हैं सबसे पहले मैं गूगल पर जड़ी जाती हूँ और यहाँ पर एक site लेकर search कर देती हूँ cj.com इस ही site को आपने लेकर search कर देना है तो इस तरहां से इसका display open हो जाएगा अब आर रेड़ी मैंने आपको बता दिया है कि 1 billion monthly customer यहाँ पर आते हैं जो कि site के उपर आर रेड़ी mention है इसके इलावा annual हर साल 14 billion लोग इस website के उपर आते हैं काम करते हैं जो अभी मैं आपको बताने लगी हूँ इसके इलावा 157 million annual यह सारी details आपको इस site ने पहले ही बता दी है अब 1 billion monthly customer आने का मतलब यह है कि 100 क्रॉर्ण लोग इस website के उपर हर month आते हैं जब सोचने की ही बात है इतने ज़्यादा customer इस site के उपर work कर रहे हैं आपने किस तरह यहां पर work करना है तो सबसे पहले यह मैं आपको site दिखा देती हूँ आपने इस site को पहले एक दफा देख लेना है उसके बात यह देखें scam advisor के उपर क्या कहते हैं 100 by 100 scam score है कि यह real site है इसके अलावा similar web के उपर जब मैं चरी जाती हूँ यहां पर link paste करती हूँ तो यह कहते हैं यह website कम बनी है 1998 के अंदर यह बनी है इसका annual revenue कितना है 100 million dollars से 200 million dollars तक का annual revenue है इसके अलावा देखें per month 1.4 million यहां पर customer लिखावा है similar web के according इतने लोग आते हैं इस website के उपर अपनी services प्रोवाइड करते हैं काम करते हैं और earning करते हैं अब जल्दी से site के उपर दुबारा से चले जाते हैं यहां top पर 3 lines पर में click कर दूँगी और यहां आपने click करना है login के उपर पहले मैं यहां top के उपर arrow पे click करके desktop site को open कर देती हूँ तांके आपको हर एक चीज clearly नजर आए कि इस site का purpose किस तरहां से है यह कैसे work कर रही है एक तरफ option है आपके पास advertiser का जो इस site के उपर पैसे लगाते हैं और अपना काम करते हैं इसके इलावा एक site आजाती है publisher की के आपको पैसे नहीं लगाने जो लोगों ने product लगाएवे हैं आपने आर रिडियों ने sell करना है तो यह काम अभी हमने नहीं करना advertiser के उपर हमने बिल्कुल click नहीं करना क्यूंकि हमने यहां पे पैसे नहीं लगाने आपने click कर देना है publisher के उपर और यहां sign up के उपर click कर देना है तो इस तरह से यहां पे एक portal open हो जाएगा यहां पर हमसे क्या कहते हैं कि आपने login करना है account create करना है अपनी email यहां पे आपने लगा देनी है email आपने किस तरह से लगानी है यह देखें इस option के अंदर आपने लिख देना है पहले अपनी language language हमने English select कर देनी है इसके इलावा आपने नीचे country है आप कौन सी country से हो आपने वो mention कर देना है तीचे है email तो email आपने वो लिखनी है जो हर टाइम आपके पस active हो जब भी notification आपको मिले तो आपको एकदम से reach कर जाए इसके लावा password का नीचे section है तो आपने कोई ऐसा password रखना है एक तो आपको भूले नहीं क्योंकि बार बार आपको इस site के उपर password लगाना पड़ता है तो जो भी new password आप यहाँ पर लगाओगे आपने उसे save कर देना है अपने पास के यह है आपका password इसके लावा confirm password के उपर भी click करके आपने password अपना paste कर देना है I am not on remote के उपर जब आप click करोगे तो आप से कहेंगे यहाँ पर verify करें stills को तो यहाँ पर मैं 3 stills को verify कर देती हूँ मैंने click करके verify के उपर click कर दिया तो अब कहते हैं submitting आपका form इस site के उपर submit हो रहा है अब कहते हैं आपको हमने एक email set की है तो जल्दी से मैं उस email के उपर चली जाती हूँ जो मैंने यहाँ पर लगाई थी यह देखे email के उपर जब चली गई तो तब आगे सारा process होगा उसके इलावा नहीं हो सकता अब इस line के उपर जब मैं click कर देती हूँ तो इस तरहां से मेरे पास एक dashboard open हो जाएगा इस dashboard के according यहाँ पर हमसे क्या कहते हैं आपने अपने कुछ requirement फुल्फिल करनी है जैसे के यहाँ पर लिखावा है टॉप आपकी age कितनी होनी चाहिए 18 years होनी चाहिए इसके इलावा नीचे वाला एक icon है आपने इन दोनों को click कर देना है इन दोनों को tick mark कर देना है तब ही आप eligible हो इस site के उपर अपना account create करने के लिए जब आप इन दोनों को click कर दोगे तो उसके बाद नीचे आप से क्या कहते है तीन option है आपके पास एक publisher service agreement है इसके लवा software policy है और एक third one आपके पास आ जाती है अब इसे आपने किस तरहा से read करना है मैं आपको वो बता रही हूँ अब यह जो blue line के अंदर लिखा वाए आपके पास publisher service agreement आपने इस agreement के उपर click कर देना है जब आप click कर दोगे तो इस तरहा से English के अंदर इनकी terms and condition लिखी वी आएंगी आप इने read करना चाहते हो तो कर दो नहीं करना चाहते है तो कोई भी ऐसी वेसी बात इसके अंदर नहीं लिखी वी आपने इसे accept ही करना है आपने इसे allow ही करना है वरना आप account की react नहीं कर सकते अब अगर आपको इस English की समझ नहीं आरी तो आप translate English into उर्दू के उपर जाके इस सारे text को copy करके paste कर दो अर्दू के अंदर सब लिखावा आ जाएगा आपको समझ आ जाएगी इसका purpose क्या है तो जब मैंने blue lines के उपर click कर दिया तो ये देखें अब मैं दुबारा से बेक आ जाती हूँ कि मैंने ये चीज़ें सारी read कर दी है जब इन्हें पता चलेगा read कर दी है आपने software policy है तो blue वाले text को आपने click कर देना है सारी read कर देनी है read नहीं भी करो एक नजर आपने डाल के बबारा से इसके उपर आ जाना है और यहाँ पर accept agreement के उपर आपने click कर देना है तो accept हो जाएगा इसी तरह से third one है इसके उपर भी आपने click कर देना है तो यह देखें अब यह accepted लिखावा आ गया है मतलब आपने यह चीज़े read कर दी है बेशक हमने read नहीं की continue to account के उपर आपने click कर देना है तो इस तनहां से यह सारा account इनका open हो जाएगा अब यहाँ पर हमसे कहते हैं वो ही email लिखें वो ही password लिखें जो हमने सबसे पहले लगाया था तो आपने अपनी email भी लिख देनी है और password जो मैंने आपसे बोला था आपने भूलना नहीं है वो भी आपने यहाँ add कर देना है अब password भी मैंने लिख दिया है यहाँ पर account मेरा create हुआ भा है यह आजाता है आपके पास main step जिसके अंदर 7 points है total इन 7 points को आपने complete करना है क्योंकि यह एक real और authentic website है जैसा कि मैंने already आपको बताया है इसलिए इसकी एक एक requirement को आपने fulfill करना है जैसे आपको bank details बतानी होती है इसके अलावा आपको text के बारे में सब कुछ details बतानी है अपने बारे में बताना है कि आप कौन सी जगा पर रहते हो अपना सारा check and balance आपने सारी चीज़ें यहाँ पर mention करनी है जब यह आपको payment send करते हैं तो फिर उसके अंदर कोई भी issue नहीं होना चाहिए क्योंकि यह foreign countries है foreign country के अंदर यह सारे work कर रहे हैं तो जब आपको payment आएगी तो आपको कोई भी issue नहीं होना चाहिए इसलिए यहाँ पर यह 7 steps है second point है इंटर your user information आपने अपनी information यहाँ पर add करनी है मैं add user information के उपर click कर दूँगी जब मैंने यहाँ पर click कर दिया तो अब हमसे यहाँ पर कहते हैं आप अपनी details हमें बताएं जैसे के यहाँ लिखावाय मैं जूम कर देती हूँ और यहाँ pencil के icon के उपर मैंने click कर देना है जब मैंने यहाँ click कर दिया तो कहते हैं अपना first name लिखें last name लिखें, email भी है, phone number लिखना है इसके लावा एक title लिखना है मैं यहाँ पर लिख देती हूँ first name भी, last name भी, title भी यहाँ पर लिख देती हूँ यह देखें इस तरह से आपने यहाँ सब कुछ मेंशन कर देना है title के अंदर आप लिख तो कोई भी affiliate marketer इस तरह से लेके सर्च कर दो या कोई भी आप digital marketing लेके सर्च कर दो save के उपर जब मैंने click कर दिया तो अब यह देखें, अब हमारे पास पहला option है complete हो गया है, इन्होंने blue tick हमें लगा के दे दी है second step भी हमारा हो गया है complete अब third step के अंदर क्या कहते हैं complete your network profile इसके उपर आपने क्या करना है, click कर देना है आपने क्या करना है, wet throughout process आपने इस line के उपर click कर देना है जब आपने यहाँ पर click कर दिया तो अब आप से यहाँ पर कहते हैं आप अपनी details बताएं आपने क्या करना है, edit के option के उपर click कर देना है ये जो EDIT टॉप को वहीं इसके उपर आप जब क्लिक करोगे आप कहते हैं आपने हमें अपने बारे में बताना है आप इस साइट को पर किस तरहा से work करोगे आप क्या करते हो आप के पास अपनी details नहीं है क्या करते हो किस तरहा का work आप पर्फॉर्म करते हो आपने क्या करना है सिंप्ली चैट जीपिटी के ऊपर चले जाना है और उससे कहना है कि मैं एक एफिलियेट पब्लिशर हूँ तो काइंडली मेरे बारे में दो तीन लाइने लिख के आप बता दें तो ये देखें चैट जीपिटी ने आपको बता दिया आपके बारे में कि आप ये ये सारे काम कर सकते हो आप इतना जादा रिवेनियो जिनरेट कर सकते हो और ये सारी डिटेल से ने हमें बता दी है अब आपने इसे कर देना है copy, copy कर देने के बाद इस section के अंदर आके आपने paste कर देना है तो हमारी description हो गई है ready अब simply नीचे आपने safe के उपर क्लिक कर देना है तो हमारा यह step भी complete हो गया है हमारे बारे में चरजी पीटी ने जो हमें बताया हमने इने बता दिया यह third step था हमारे पास यह सारा हो गया है ready अब four step के अंदर आपसे क्या कहते है एड आप promotional property यह इसी चीज़ से promotional property को देख कि आपने confused नहीं होना इसका मतलब यह है add property के उपर जब मैं क्लिक कर देती हूँ तो इसका purpose यह है आपका कोई भी social media account है किसी भी तरह की website है email है तो आप हमें उससे related बताएं अब हमारा social media account हो हर एक का होता है email भी सब की है इसके इलावा आपकी कोई भी website है तो आप उससे related भी details ने बता सकते हैं तो अभी मैं फिल्हाल के लिए क्लिक कर देती हूँ यहां क्लिक कर देती हूँ create property इसके उपर मैंने क्लिक कर दिया कहते हैं इन सब में से कौन सी चीज आपकी है तो हमारा सिर्फ क्या है social media के account तो यहां social के उपर मैं क्लिक कर दूँगी अब कहते हैं अपने account का link यहां पे पेस्ट करें तो मैं इस website के लिए पेस्ट कर देती हूँ Facebook का link पीजे Facebook लिख दिया और आगे मैंने उसका URL पेस्ट कर दिया पेस्ट कर देने के बाद अब यहां पे क्या लिखना है चेक URL के उपर मैं क्लिक कर दूँगी तो उने ने मज़े verify कर दिया है कि हाँ आपका यह Facebook काउंट है हमने आपको verify कर दिया है इसके राव स्क्रॉल डाउन जब आप नीचे करोगे तो आपने यहां influencer के उपर क्लिक करना है influencer option को आपने यहां mark कर देना है इससे यह होगा कि लगेगा कि हाँ आपको कोई भी आप influencer हो आपके कोई भी personality है और लोग आपको follow करते हैं जब आप लोगों के product वहाँ पे बेजोगे तो वो आपको follow करके उस link के उपर आएंगे और product buy करेंगे influencer के उपर यहां पे जब आप क्लिक करोगे तो primary promotional model इसे आपने टिक मार्क कर देना है ताँकि यह purple color में ही show हो description लिखनी है तो हम यहां पर description फिरहाल के लिए नहीं लिख रहे है टॉपर में आज आती हूँ और यहां पर मैं safe के उपर क्लिक कर दूँगी तो यह देखे मेरे पास यह step पी complete हो गया है हम से जो पूछा गया था property से related हमने वो सारी details बता दी है अब यह step भी complete हो गया next step हम से यहां पर पूछते हैं कि आपने क्या करना है अपनी आपने text form को फिल करना है जैसे कि enter company details and submit text form यह बहुत ईजी है जल्दी से आपके सामने ही मैं इस form को भी फिल कर देती हूँ सब्मेट फार्म के उपर जब मैं क्लिक कर दूँगी वेड मी थ्रू दिस ओन बॉर्डिंग टास्क के उपर मैं यहां क्लिक कर दूगी अब मैंने क्लिक कर दिया तो इस साइट के उपर हमसे कुछ टीटेस माग रहे हैं अब यहां पर दो ऑप्शन से इडिट के तो पहले म पासवर्ड लिक दी अब 이제 सेफ के उपर मैंने क्लिक कर दिया तो कहते हैं यहां पे बताए और ऑर्गनाइज़ाशन आपको नहीं पता किया है तो डूगल के ओपर आपने नाम लिख देना तो उसे का न पॉस्टल कॉट क्या है पहले आपने password लिख देना है लिख देने के बाद अब यहाँ पर हमारे पास तीन किसम के methods आते हैं कि आप अपनी text form को submit करोगे in in methods के through तो पहला तो यह है कि अगर आप United State में रहते हो तो आपके लिए eligible है तो हमने पहले को नहीं देखना second वाना आजाता है अगर आप United State में नहीं रहते हो जैसे के पाकिस्तान और किसी country में रहते हो तो यह second वाना text form आपके लिए valid है आपने इसके उपर click करना है click करना click चब आप कर दोगे तो अब आपसे कहते हैं अब text form को fill भी करना है किस तरह से हम इस form को fill कर सकते हैं देखे यह सारी डीटेल है बिलकुल basic चीज़े आपसे पूछी है अभी आपके सामने ही यह सारा form भी में फिल कर देती हो लेकिन अगर आपको फिल भी इसका method नहीं आता तो आपने गूगल पर पहले search कर देना है कि हम किस तरह how to fill आगे code आ without any mistake तो यह आपको सारी डीटेल्स बता देगा अब देखे जब मिने किया तो फार्म के अंदर पूछ किया रहे हैं हमसे दुबारा से आजाती हूं बेक फार्म के उपर तो आपका नाम आपकी डेट अफ बर्थ आपका कंट्री नेम आपका जगह के रहने वाले हो इसके इल यह लिख देने के बाद आपने सिंपनी नीचे सेफ के उपर क्लिक कर देना है सब्मिट के अपने क्लिक कर दिया तो टेक्स फार्म आपका कंप्ली हो गया है यह देखें यहां पर ने टिक लगा के हमें दे दी है कि आपने जो इन्फरमेशन दी है वो एथेंटिक थी रियल हैं कि आपका एकाउंट हमने एप्रूफ कर दिया है मैं गॉट इट के ऊपर जब क्लिक कर दूँगी तो यह देखें इस तरह से डिस्पले ओपन हो जाएगा यहां टॉप पर आप्शन आ जाता है पार्टनर का इसके ऊपर जब मैं क्लिक कर देती हूं तो नीचे मैंने पास मैं यहां find advertiser के option को क्लिक कर दूँगी अब जब मैंने यहां पर क्लिक कर दिया तो यह यहां पर देखें different advertiser हैं इनके different products होते हैं different softwares होते हैं जोने यह sell करते हैं और अगर आप इने यह sell करके देदो तो देखो एक-एक product का आपको 100 डॉलर यह charge करते हैं एक-एक product sell होने का अब यह different advertiser होते हैं जोने इने अपने product यहां पर लगाए होते हैं आइदर वो कोई software है कोई video editing का software है इसके लवा कोई भी product है कोई भी screen recorder है तो वो सारी चीज़ों ने यहां पर लगाई होती है अब यह देखें एक-एक चीज़ सेल होगी तो आपको इसका कितना profit मिलेगा इन्होंने आगे वो भी mention किया वह है अब आपने इन मेंसे किसी भी एक के उपर क्लिक कर देना है लेट स्पोस में इसके उपर एक क्लिक कर देती हूँ मुवावी screen recorder है यह इसके उपर जब मैं क्लिक कर देती हूँ तो देखें यहां पर कहते हैं आपको 100 dollars मिलेंगे अगर य तो पहले मैं इसके उपर क्लिक कर देती हूँ और देखती हूँ यहां पर पाकिस्तान अवेलिबल है यह नहीं तो देखें इसके उपर जब मैंने क्लिक कर दिया तो नीचे मैं यहां पर कंट्रॉल F करके पाकिस्तान लिक देती हूँ तो यह अवेलिबल है कि इस पाकिस्तान अवैलेबल था तो एपलाय टूप्रोग्राम के उपर क्लिक कर दूँगी मतलब यह के मेरा मेंसेज इस अड़काइजर और यहां से टेरग्टर्टी में से ओडार्यूर्टेक्ड though यहां से गिया है। यहीर इमेल देखेंगे तो मुझे एक नोटिफिकेशन सेंड करें एक एमेल जिसके अदर यह मुझे एक लिंक देंगे एक URL देंगे और यहां से डिरेक्टली में अपने अफिलियेट प्रोग्राम्स के थू डिरेक्टली में पब्लिशर से कंटेक्ट कर सकती हूँ वो जो भी मुझे लिंक देंगे मैंने उसे प्रमॉट करना होगा और अगर एक बंदा भी इस लिंक के उपर क्लिक करके इनका प् जोगल पर चली जाओं और यहां पर लिखूं ओनलाइन प्रोड़क्ट सेल एंड वाटसेफ ग्रूप यह लिखके जो मैं सेर्च कर दूंगी तो डिफरेंट मेरे पास वाटसेफ ग्रूप आ जाएंगे जिनने में जॉइन करके अपने इस प्रोड़क्ट का लिंक वहां प केंदर 41,000 तो इस साइट के ऊपर जब क्लिक करोगे इनके ग्रूप को आपने जॉइन कर देना है और यहां पर आपने एक पॉस्ट क्रियाट कर देनी है लिंक पर आपने पॉस्ट कर देना है जो लोग भी क्लिक करेंगे तो अजायर सी बात है आपको कोई कमिशन मिलेगा जैसे कि यह फेस्बुक का एक पेज है इसके ऊपर आपने यहां चले जाना है और आपने यहां लिखना है कि यह कोई एक सौट फियर है यह सेल हो रहा है अगर आप इसको वक्त पर लोगे तो आपको कोई कमिशन भी मिल जाएगा आपको कोई ओफ रेट्स मिलेंगे लिंक आपने आगे पेस कर देना है तो जो भी इंटरस्टेड ओडियंस होगी वो इस लिंक के उपर क्लिक करेगी और आपको डिरेक्टली उसका कमिशन मिलेगा और पॉब्लिशर के साथ आप डिरेक्ट कंटेक्ट में होगे ऐसा नहीं है कि आपके पास उनका कंटेक्ट नंबर ही है और आप उनके प्रोड़क्ट को सेल करो तो यह बहुत बश्ट तरीका है आपके पास ओनलाइन सेलिंग का तो यह सब था इस वीडियो के अंदर के हमने देखा किस तरह इस वेबसाइट के उपर हमने लोगइन किया एकाउंट क्रियर किया एफिलियर्ट मार्किटिंग का यह प्रोपर प्रोग्राइम है जैसे ही आपको एडवर्टाइजर सेलेक्ट कर देते हैं एक लिंक दे देते हैं आपको तो उस लिंक को आपने प्रोमॉट करना होगा उन लोगों तक पहुँचाना होगा जिसे वो चीज़ चाहिए केमपेंस भी रन कर सकते हो फैस्बुक अगर वीडियो है मेरे चैनल सब्सक्राइब कर दें लाइक कर दे मेरी वीडियो थैंक यू सो मच अला हाफिज